बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नॉवल है junoon e ulfat, episode 22, तहरीर है Mehwish ali की। बोलो, इसने एक नज़र इसके मगरूर चेहरे पर डालते सामने चेयर पर बैठते हुए इससे कहा, डोर बंद कर दो। इसके बैठने से पहले ही वो जल्दी से बोली। सारम ने एक घुरी से नवाजते हुए उठा और जाकर डोर बंद कर दिया। क्या कहना है, जल्दी कहो। वो बाहर दूसरे पेशेंट को देखता हैदर शाह साहिल शाह का इंतज़ार कर रहा था। साहिल के कहने पर कि अचानक अनुषा इसके पास आई और इससे कहा कि जिस लड़की को वो लाया है वो चीखती इसे बुला रही है। सारम को गुस्सा तो बहुत आया, एक बार दिल किया नज़रअंदाज कर दे, पर फिर अपनी जिम्मेदारी का सोचकर वो इसके वार्ड में दाखिल हुआ, जहां वो अपने सफ़ेद गुलाबी पाँव बेड से नीचे लटकाए झुलाती हुई बैठी इसका इंतज़ार कर रही थी। इसे देखते मुस्कुराई और गरूर तफाखर से बोली कि मुझे यकीन था तुम मेरी पुकार पर ज़रूर आओगे। इसकी बात का पस मतलब तो वो समझ नहीं पाया, पर इससे बुलाने का मकसद पूछा, जिस पर इसने बैठकर तहम्मुल से बात सुनने का ऑर्डर दिया। इसके ऑर्डर देने पर एक नागवार नज़र इस पर डालते हुए वो जाने लगा कि एकदम वो नरम पड़ती मिन्नत पर उतर आई, जिसे देखते सारम गहरा सांस खींच कर भी बैठ नहीं लगा था कि एक बार फिर इसका हुक्म, अब कहो या वो कुछ कहते मुआन आगे का जुमला लबों की पकड़ में कैद कर गया। पर bazil की तवज्जो इस पर नहीं थी। वो सोच रही थी कि बात का आगाज़ कैसे करे। तुम्हारा नाम डॉक्टर सारम ज़ैदी है, इसने तहमीद बांधी। सारम को इसके दिमाग पर शक हुआ। डॉक्टर मेरा पेशा है, सारम नाम और ज़ैदी ज़ात है, इसने जताते हुए सुनाया, जिसे गौर से पहली बार सुनकर bazil झपके। इसके तीखे नकूश में जिस अंदाज से सुर्खी आई थी वो मंजर काफ़ी दिलकश मबहूत कर देने वाला था। पर सारम ने नज़र भरकर इस मगरूर लड़की को नहीं देखा। जानता था वो जाने फिर किन खुशफहमियों में कैद हो जाएगी, और फिर बागी दिमागी मरीज तो इसे पहले ही लगती थी। मेरा नाम तो तुम जानते ही होगे, इसने गहरा सांस भर के खुद को पुरसकून किया। सारम सर हिला गया और अपनी चौड़ी कलाई पर बंधी घड़ी को देखने लगा। अगर तारुफ हो गया हो तो मैं जाऊं, मुझे एक पेशेंट को देखना है, वो खड़ा होता बोला। bazil ने इसकी बात सुनते इसके एटीट्यूड पर अपनी आईब्रो उचकाई, जो इसकी स्टील ग्रे आंखों पर तलवार की तरह तेज और बल खाती हुई थी। मुझे कुछ अहम बात करनी है डॉक्टर, अपने मरीजों से बाद में मिलते रहना। स्टूपिड, मैं तुम्हें इस ज़ाया वक्त का बिल अदा कर दूंगी, वो चबाकर गुस्से से सुर्ख होती बोली। इसने देखा था जब से आया था एटीट्यूड ही बदला हुआ था इसका। पर इसकी बात से सारम का चेहरा जाने किस एहसास से सुर्ख हुआ।
अपने पैसे का गुरूर अपने तक रखो बीबी बाज़िल, तुम्हारा बिल अदा करने की ज़रूरत नहीं। जहाँ तुम इस वक्त बैठी हो ये तौकी हॉस्पिटल फ्री इलाज मुहैया करता है और मैं यहाँ जॉब पैसों के पीछे नहीं अपने सुकून के लिए करता हूँ। इसने उमड़ता हुआ गुस्सा बमुश्किल ज़ब्त करता स्पाट होकर इस पर जताया। बाज़िल ने अलग इसकी बात पर मुट्ठियाँ भींच दी। अगर इसके अलावा किसी को जानती होती या इसके अलावा कोई इस जैसा बेवकूफ़ बुज़दिल लगा होता तो कभी इसकी इतनी न सुनती, बल्कि सुनाकर यहाँ थूक कर चली जाती। ओके रिलैक्स, तुम बैठो, मुझे बात करनी है। मुआन वो अपना लहजा खिलाफी आदत नरम करती बोली और अपने बालों को झटका जिससे इसकी ग्रे शेड्स वाले बाल लहराए और फिर सिल्की होने की वजह से अपने असली रूप में आ गए। शायद इसे अपने हुस्न का अंदाज़ा था तभी इतनी मगरूर थी। सारम एक सांस अंदर खींचता हुआ वापस चेयर पर बैठ गया और इसके बोलने के मुंतज़िर हुआ। बाज़िल इस पर एक सरसरी नज़र डालकर बात का आगाज़ करने लगी। तुम शादी कब करोगे? I mean कि तुम्हारा शादी के मुतल्लिक क्या प्लान है? वो इससे बोली और साथ ही चेहरा देखने लगी। सारम ने हैरत से झटके से इसका चेहरा देखा। पहले तारुफ, अब इतना पर्सनल सवाल, और वो भी ब्लैक मैन से। ये बात क्या हजम करने वाली थी? मुझे तुम्हारे दिमाग पर पहले शक था। वो सुरख होता गुस्से से बड़बड़ा कर उठा। इसका इरादा यहाँ से जाने था का था। जान गया था कि अब दूसरे प्लान सोचा होगा तहज़ीक करने का। पर इसके एक कदम उठाने से पहले ही वो झटके से अपनी जगह छोड़कर इसके इंतहाई पास आई कि दोनों की खुशबू आपस में उलझ गई और अपनी टांग इसकी टांग में उलझाकर अपना शोल्डर इसके सीने पर पूरी कुव्वत से मारते इसे पीछे चेयर पर धक्का दिया। सारम इस नाजुक सी अफ्ताद पर बौखला कर कुछ समझता इससे पहले ही अपने गले से स्कार्फ खोलकर बाज़िल ने घूम कर इस स्कार्फ की मदद से कसकर सारम को चेयर पर बांध दिया। तुम जैसे मीसने लोगों को जानती हूँ, ऐसे इज्जत रास नहीं आती तुम लोगों को। वो इसके सामने खड़ी हाँफती हुई बोली। टखनों को छूती रेड शर्ट और ब्लैक पैंट में वो मलबूस बॉब कट बालों वाली लड़की इसके सामने थी और सारम तो अभी हैरत में अपने सीने के गिर्द जकड़े इस स्कार्फ को देख रहा था कि ये हकीकत है। वो चुटकी भर लड़की इससे बांध कर अब इसके सामने खड़ी थी। What is this Bazil Shah? वो गुस्से से गिराया। ओ शट अप, अभी मुंह बंद रखो। वो इसके गुस्से को खातिर में लाए बगैर झटक कर बोली। देखो डॉक्टर, मुझे ज़्यादा बहस नहीं करनी। अगर तुम चाहते हो तुम्हारे इस सीन को तुम्हारे दूसरे डॉक्टर्स ना देखें तो सीधे सीधे बताओ कब शादी कर रहे हो? वो खौन खान तेवरों से बोली। सारम तो जितना शॉक्ड होता उतना कम था कि वो अभी इस लड़की को बेहोश उठा कर लाया था और इसका इलाज किया, बदले में वो इसे बांध कर बैठी थी। कुछ देर वो इसे घूरता रहा और बाज़िल जानती थी कि वो ऐसे जवाब नहीं देगा।
अब बताओगे या काटूं तुम्हारी शहरग? वो करीब आती इसकी शहरग पर सेंसर रख कर बोली। एक बार फिर इसके वजूद से उठती हुई खुशबू सारम जैदी की नथनों से टकराई। अभी कोई इरादा नहीं, इसने जब्त करते हुए जवाब दिया, वरना इसका चेहरा सुरख था और सर चेयर की पुश्त पर टिका हुआ था। गुड, वेरी गुड। अब दूसरा जवाब, कोई जीएफ या लव शो है? वो खुश हुई। सारम की समझ से बाहर था कि अचानक इसकी हर वक्त तजलील करने वाली को क्यों इसकी लाइफ में इंटरेस्ट होने लगा। शट अप, वो इसके सवाल पर भड़क उठा। बाज़ल खिलखिला उठी। वेरी गुड, मुझे तुम देखने में ही कोई पारसा टाइप औरत की तरह लगते हो जो खुद को सिमट सिमट कर रखे। आहा हा, शट अप। और इसके तासरात से यही मतलब अखज़ हो रहा था कि वो इसे ये दोनों पसंद नहीं आए। वो दिखने में ही पारसा लगता था, इसे के इजहार किए बगैर नहीं रह पाई। अच्छा, पॉइंट पर आते हैं, वो पुरसकून होती बोली। सारम ने इसे देखा। देखो ब्लैक मैन, मुझे तुम्हारी हेल्प चाहिए, क्या तुम करोगे? वो आंखें पटपटाकर मासूमियत से बोली। सारम ने गौर से इसका चेहरा देखा। ये कौन सा तरीका है हेल्प लेने का? इसने गुस्से से आईब्रो उठाई। इसका इशारा इसके करीब आने, सीजर शहरग पर रखने और बांधने की तरफ था। बाज़ल भी इसके इशारे की तरफ देखा और सारम ने आरज़ों पर गिरी इसकी झुकी घनी पलकों पर। इसे दफा करो, तुम जवाब दो, करोगे मेरी हेल्प? वो इसकी फजूल बात को इग्नोर करती बोली। सारम कुछ देर इसके चेहरे को देखते छत को घूरने लगा। अबे मर गए क्या डॉक्टर? इसकी गाल पर आहिस्ता थप्पड़ मारकर इसने होश दिलाया। डर भी गई थी, ये भी डर था कि कोई आ ना जाए। इसके छूने से सारम के माथे पर बल आ गए। तुम पहले दूर जाओ फिर बात करो, इसने पीछे जाने का इशारा दिया। बाज़ल को इस पर सख्त गुस्सा आया। मैं तुम्हारी नौकर नहीं, जितना कहा है उसका जवाब दो। वो जिद्दी लड़की थी, गुस्से से बोली। वो भी कह सकता था कि इसने ठेका नहीं उठाया इसकी हेल्प का, पर जानना चाहता था कि इस सब की वजह क्या है। अच्छा बताओ, इसने इजाज़त दी और इसकी आंखों में देखा। बाज़ल के लबों पर गहरी मुस्कुराहट आ गई थी। दोस्ती करोगे मुझसे? जो हेल्प इससे लेना चाहती थी इसके लिए इससे अच्छी शुरुआत करना ज़रूरी थी। पर सारम ने नागवारी से नजरें फेर ली। बाज़ल का चेहरा तौहीन से सुर्ख हो गया। जिंदगी में पहली बार इसने ऐसे इंसान की तरफ हाथ बढ़ाया था जिसको दोबारा पलट कर देखना ना चाहती, बल्कि इसमें किसी किस्म का इंटरेस्ट भी ना हो। ओह, तुम्हारे हाथ तो बंधे हुए हैं, इसने हंसकर कहा और अपनी शर्मिंदगी मिटाना चाही। इसकी खोखली हंसी पर सारम के लबों के गोशों में मबहम सी मुस्कुराहट आ गई।
क्या तुम मुझसे contract marriage करोगे? देखो, हम एक दूसरे को कुछ नहीं देंगे, ना तुम मुझे ना मैं तुम्हें। बस छोटी सी हेल्प कर दो, मुझसे निकाह करके डैड को शादी का प्रूफ दो और जब रुखसती होगी ना तो हम अलग अलग होंगे, पर सबके सामने हैप्पी शो करेंगे। इसके बाद हनीमून पर अमेरिका चलेंगे, तुम यहाँ से तब तक छुपा कर तलाक के पेपर रेडी कर देना और फिर साथ वहाँ चलेंगे, वहाँ मैं तुमसे तलाक ले लूँगी, बस इतनी सी हेल्प कर दो। मैं यहाँ तुम्हारे अलावा किसी को नहीं जानती और डैड की शर्त है कि यहाँ से अगर जाना है तो किसी मुसलमान अच्छे इंसान से शादी करके जाना है। इसके अलावा मुझे तुम में कोई इंटरेस्ट नहीं है नहीं है और ना ही हो सकता है। ऐसी कोई फजूल खुशफहमी दिल में मत रखना। मेरे नज़दीक तुम सिर्फ एक ब्लैक मैन हो। वो अपनी बात कहकर सीधी हुई और अब सारम के चेहरे के तासरात देखने लगी, जो कि इंतहाई नापसंद खतरनाक होते जा रहे थे। ओके फाइन, अगर तुम नहीं कर सकते तो अपने भाई को कहो, वो मेरी हेल्प करे, सिंपल। चटाक। इसके अभी आधी बात मुंह में ही थी कि सारम जैदी झटके से इसकी कमज़ोर बंधी घड़ों को खोल कर उठा। दूसरे ही लम्हे इसके गाल पर निशान छोड़ दिए। सर पर आए जख्म ऊपर से जिसने मरहम लगाया उसका ही अचानक थप्पड़ बादल का सर घूम गया। वो सुन पड़ती सकते में आ गई। शशर थी सारम जैदी के थप्पड़ मारने पर, पर वो भी इसे बादल शाह के जिसके बाप ने इसे आज तक नागवार नज़रों से नहीं देखा था और इसने थप्पड़ मार दिया इसे। मैं अब तक तुम्हारी बातों हरकत को बच्ची समझ कर इग्नोर कर रहा था। मुझे लगा ना समझ हो, मासूम हो, नादान हो, पर मुझे मालूम नहीं था कि जिसे मैं नादान मासूम बच्ची समझ रहा था वो इस कदर गिरी हुई सोच की मालिक है, एक मफाद परस्त तकब्बुर में गिरी हुई है। तुम क्या मुझ में इंटरेस्ट रखोगी बादल शाह? ये जिस सफ़ेद रंग का गुरूर तुम्हें मेरी नज़र, तुम एक इंतहाई बेवकूफ़ लड़की हो। तुमसे बढ़कर मेरे घर में मेरे बहन भाई माँ बाप हसीन हैं, तुम तो कुछ नहीं मेरी नज़र में। जिस तरह का तुम्हारा अंदाज़ है अब तक मैं तुम्हें हज़ारों थप्पड़ से नवाज चुका होता, पर मजबूर हूँ क्योंकि मेरे माँ बाप ने हमें हमेशा औरत ज़ात की इज्जत करना सिखाई है। तुम्हारी भी अब तक मैं इज्जत करता आया था, पर कहते हैं ना इज्जत सबको रास नहीं आती। तुम्हारे साथ भी वही मामला है। तुम और तुम्हारी ज़ात में मुझे खाक के ज़रे जितना भी इंटरेस्ट नहीं। होगी तुम हसीन, पर मेरे सामने अब तक तो जो तुमने अपना शो किया है इस नज़र से तुम एक बदसूरत दिल की मालिक हो। तुमने निकाह जैसे पाक रिश्ते का भी मजाक बनाना चाहा। अफसोस है मुझे तुम्हारी ज़हनियत पर। लगता है तुमने अपने माँ बाप की तरबियत कुरान को भी दिल पर सवार होने नहीं दिया। दिल ज़िंदगी की रंगीनियों के पीछे भागना बंद करो बेवकूफ़ लड़की, ये शहद से ज़्यादा मीठी जहर से ज़्यादा ख़तरनाक है। अगर ऐसा कुछ करना है तुम्हें तो मेरी मानो किसी काट के उल्लू से ये काम करवा लो। ना निकाह की तौहीन, ना तुम्हारे तुम्हें तुम्हारे कुछ खोने का अफसोस। बाकी मेरे नज़दीक माफ़ करना मिस बादल शाह, तुम दुनिया की आखिरी लड़की होती तो भी मैं तुम्हें देखना गवारा नहीं करता।
जो हमसफ़र का खाका मेरे दिमाग में है, जिससे मैं ये पाक बंधन बांधूंगा पहला और आखिरी, वो कम अज़ कम तुम्हारी सोच से लेकर तुम्हारी सूरत दिल तक दूर दूर तक मेल नहीं खाती। मेरा म्यार इतना गया गुजरा नहीं कि सारम ज़ैदी तुम्हें इस रिश्ते में बांधे। वो कहकर रुका, फिर कुछ तवक्कुफ़ के बाद दरवाजे पर खड़े हुए बोला। और हाँ, मेरे भाई के पास जाने की गलती मत करना। वो मेरी तरह एक थप्पड़ से नहीं नवाजेगा, बल्कि सीधा तुम्हारे माँ बाप के सामने ले जाकर तुम्हारा ये मुकर्रा चेहरा सबको दिखाएगा। इसे सारम ज़ैदी समझने की गलती मत करना, वो समसाम ज़ैदी है जो तुम सोच नहीं सकती, वो करके दिखाएगा। वो कहकर एक नज़र इसके सुर्ख अंगारा आंखों चेहरे पर डालकर मज़ीद कहा, आइंदा किसी को रूम में बुलाकर डोर लॉक करने से पहले हज़ार बार सोचना मैडम, सब सारम ज़ैदी नहीं। आखिरी अल्फाज इसने दरवाजे पर खड़े होकर कहे और जिसे ही जैसे ही बाहर कदम रखा कि तभी ही सामने से आते हैदर शाह और साहिल शाह को देखते मरवतन इसे मुस्कुराना पड़ा। मुकाबल वजूद की ग्रे आंखों से अंदाज़ा लगा गया कि वो इसके अपने ही हैं। अस्सलाम वालेकुम। इनके पास पहुंचते सारम हाथ बढ़ाया, जिसे गर्मजोशी से हैदर शाह ने इस लंबे चौड़े ओवरऑल पहने खड़े नौजवान नौजवान की गंदमी रंगत, भूरी आंखों, स्याह घने बाल देखते थामा। इसे हकीकत में इसमें तकवा की मुशाबहत नजर आई। बहुत खुशी हुई मुझे आपसे मिलकर डॉक्टर सारम। मेरी बेटी की ज़िंदगी बचाने के लिए मैं जितने तुम्हारे शुक्रिया करूं कम है। हैदर शाह ने इसके हाथ पर दबाव देते मशकूर होते कहा। कैसी बातें कर रहे हैं अंकल, मैं तो बस वसीला था, बचाने वाली ज़ात और ज़िंदगी देने वाली तो वो ऊपर बैठी है बेनियाज। मुझे लगता है इंसान को इन छोटे हादसों से सबक हासिल करना चाहिए। सारम ने नरमी और अपनाइत से कहा। हैदर शाह ने कुछ चौंकते इसकी बात करने के अंदाज, लहजे की पुख्तगी, नरमी को देखा। वो बड़ों के सामने एहतराम इज़्ज़त से पेश आता था काफ़ी। ये हमारा छोटा सा सोबर रहम दिल डॉक्टर है। मैंने कहा था ना मामू जान, बहुत प्यारा नरम गो है। साहिल ने आगे बढ़ते इसके कंधे के गिर्द बाजू डाले। सारम हौले से हंस पड़ा। हैदर शाह ने मुस्कुराते हुए सारम को देखते हुए सर हिला गए। डैड। मान वो कुछ कहते तभी बाज़िल की आवाज़ गूंजी। आप शायद मुझे देखने आए थे, इसने खफगी से कहा। सारम ने आवाज़ पर बेसाख्ता नज़रें उठाकर वार्ड के डोर सिमत देखा, जहां वो स्कार्फ का हिजाब कुछ इस तरह से बांधकर खड़ी थी कि इसका आधा गाल छुप गया था, पर इसकी सुर्खनाक आंखें ज़ाहिर थी। रेड स्कार्फ में इसका रेड चेहरा नज़रें ठिठकाने वाला था। मेरा शहज़ादा, पहले मसीहा का शुक्रिया करना भी तो ज़रूरी था। इन्होंने कहते आगे बढ़कर बाज़िल के गिर्द बाजुओं का हिसार डाल दिया और इसकी पेशानी पर पट्टी देखते इसके सर को चूमने लगे। दिल से लगाकर अपने तड़पते दिल को सुकून बख्शा। बाप के सीने से लगकर इसने आहिस्ता से नज़रें उठाई और खुद को देखते हुए सारम पर एक नज़र डालते साहिल शाह को मुस्कुराते हुए देखा।
कैसी हो गुड़िया? वो पास आकर इसके सर पर हाथ रखते हुए बोला। डॉक्टर सारम ने ठीक कर दिया। बहुत शुक्रिया इनका। मुझे अभी कुछ देर पहले बताया था कि मैं गलत गाड़ी ड्राइव कर रही रही थी अगेंस्ट ऑफ रूल्स इसलिए ये ज़ख्म उठाना पड़ा। आइंदा एहतियात से चलाऊंगी तो ऐसा नहीं होगा। बहुत अच्छे हैं ये वो गहरी मुस्कुराहट से बोलती अपने बाप के कोट पर उंगली फेरने लगी। हैदर शाह हैरान हुए bazil की बात पर। ज़िंदगी में पहली बार इनकी बेटी कोई अपनी गलती मान रही थी। यह एहसास काफ़ी खुशकुन था, पर कुछ ऐसा भी ज़रूर था कि वो चौंके बगैर नहीं रह सके। साहिल ने मुस्कुराते सारम को देखा जो कि अब संजीदा खड़ा था। साहिल के देखने पर मुस्कुराया। इसे समझ नहीं आया वो झूठ क्यों बोल रही है। इसने तो कुछ ऐसा कुछ नहीं कहा। वो तो बल्कि इसके ववेले शक्कर शराबे शोर शराबे के इंतज़ार में था, पर उल्टा वो इसे अच्छा साबित कर रही थी। हालांकि इसकी नज़र में वो बुरा कमतर था। एक बार फिर बहुत शुक्रिया आपका बेटे, मेरी ज़िंदगी बचाने के लिए। कभी वक्त मिला तो ज़रूर आपसे और आपके डैड से मिलने आऊँगा। अभी चलता हूँ, आ इसकी मॉम बहुत परेशान है। वो bazil की पेशानी चूमते हुए सारम से अलविदाई मुसाफ़ा करने लगे। शुक्रिया की कोई बात नहीं अंकल। शुक्रिया करना है तो रब का करें। इंशाअल्लाह ज़रूर मिलेंगे दोबारा। आपसे मिलकर बहुत अच्छा लगा। कभी आए ना फैमिली के साथ हमारे घर। रोहा सिस्टर और आंटी को सलाम दीजिएगा हम सब की तरफ से। डैड भी कुछ घंटे पहले गए हैं यहाँ से वरना यहीं होते हैं सुबह के वक्त। हैदर शाह ने इस हॉस्पिटल की इमारत पर नज़र डालते मुतासिर होकर सारम का कंधा थपथपाया। प्राइवेट है? इन्होंने पूछा। जी नहीं, वो अलग है छोटा सा है ये तौकी मेरी बहन के नाम से फ्री इलाज के लिए है अस्पताल। डैड मॉम मैं हम तीनों हाफ हाफ टाइम यहीं जॉब करते हैं। सारम ने तफसीलन कहा। bazil सर झुकाए गहरी सोचों में थी। माशाअल्लाह ये तो तकवा साइम ने बहुत अच्छा काम किया है। जी माशाअल्लाह। दो अस्पताल हैं शायद आप जानते हों। एक गांव में है नानो जान के नाम से, दूसरा यहाँ तौकी के नाम से है। दोनों फ्री हैं। साहिल हैदर शाह के साथ वो चलता मद्धम आवाज़ में बोला। माशाअल्लाह माशाअल्लाह हैदर शाह मुतासिर हुए बगैर न रह सके। वो बातें करते अपनी गाड़ी के पास पार्किंग में आ गए। सारम भी साथ था इनके। सारम इन्हें इसरार किया था चाय पानी का पर इन्होंने इनकार कर दिया बल्कि सारम पर उधार डाल दी। वो हंसकर ये उधार अपने कंधों पर उठा चुका था। साहिल सारम से मिलता एक बार फिर इसका शुक्रिया करके गाड़ी में जा बैठा और कुछ देर में गाड़ी सब से पहले निकली। इसके बाद हैदर शाह भी इससे मिलकर अपनी गाड़ी में आए। एक मिनट डैड मैं डॉक्टर साहब का शुक्रिया कर लूं। bazil ने झुककर विंडो से अपने डैड से कहा। इन्होंने मुस्कुराते सर हिलाकर इजाज़त दी। ये खुशी इन्हें बहुत थी अपनी बेटी के बदले रवैये की।
डॉक्टर साहब का म्यार। सारम के मुकाबिल आती वो इस्तिहज़ाइया मुस्कुराती हुई बोली। सारम ने इसे देखते नज़रें घुमाई। बहुत पछताओगे डॉक्टर इस थप्पड़ पर। बहुत पारसा मौलवी किस्म के आदमी हो ना मैं चाहूँ अभी तुम्हारा स्याह चेहरा बेनकाब कर सकती हूँ अपने डैड के सामने कि तुमने उनकी बेटी पर हाथ उठाया, फिर तुम्हारी अच्छाई में स्याही का ढोंग सामने आ जाता। पर नहीं, खुश नसीब हो कि बादल शाह ऐसा नहीं करेगी, बल्कि मैं तो चाहती हूँ कि डैड के सामने इनके होने वाले दामाद मकरवा चेहरा छुपा रहे। मैं तुमसे शादी भी करूँगी, अमेरिका भी जाएंगे हनीमून पर, वहीं तलाक भी होगी, पर तब तक मैं तुम्हारी ज़िंदगी तहस नहस ज़रूर करूँगी सारम ज़ैदी। तुम बस अब देखते जाओ, तुम्हारे पारसा खाके की धज्जियाँ बिखेर दूंगी। तुम्हें मालूम है अगर मैं एक इशारा करती तो जाने कितने ऐसे आ जाते, पर नहीं, मैं ये contract marriage करूँगी तो सिर्फ और सिर्फ डॉक्टर सारम ज़ैदी से। तुम्हारे म्यार, तुम्हारे खाके, तुम्हारी हमसफ़र की पसंद की धज्जियाँ बाज़ल शाह बखेरेगी। जस्ट वेट एंड वॉच। वो इसकी आंखों में आंखें डालकर चबा चबा कर एक अज़म से बोलती सारम को हैरान कर गई। सी you black हनी, याद से रिश्ते के लिए भेजना होने वाली सासू माँ ससुर जी को। आंख दबाकर इसने कहा और हंसती हुई सीधा जाकर अपने बाप के साथ फर्स्ट सीट पर बैठ गई। पीछे वो ज़ब्त से सुर्ख मुट्ठियां भींचे खड़ा था। सुन रही हो, इस दिन वो इसे बुरी लग रही थी, ज़मानत के तौर चाहिए थी और आज इस सपूत को इससे मोहब्बत हो गई है और इससे शादी करना चाहता है। घर आकर अपने बेटे का वही मुतालबा इस बार सारे घर के अफराद के सामने सुनते साइम ज़ैदी ने गुस्से से अपनी बीवी को मुखातिब किया। तकवा ने सुनते गहरा सांस भरा। सारम सर झुकाए बैठा था, कभी बाप को देखता तो कभी भाई को। कब से दोनों के बीच तकरार चल रही थी। साम का इरादा हरगिज़ पीछे हटने का नहीं था और इसके बाप के दिल में बेटे के इरादों से खौफ उतर आया। जब आप सबको इतना यकीन है कि दरियाब मेरी बहन को हमेशा खुश रखेगा तो आप लोग क्यों डर रहे हैं? मैं भी तो इसे खुश रखूंगा। आपको आपकी तरबियत पर यकीन नहीं या अपने बेटे पर? कहीं ऐसा तो नहीं कि आपको गारंटी ही नहीं कि दरियाब तौकी को खुश रखेगा, कहीं इसकी वजह से अर्शिया की ज़िंदगी ना ख़राब हो। मतलब मैं ये समझूं कि आप लोगों को अपनी बेटी अजीज़ नहीं, भाई की बेटी अजीज़ है, इसकी फ़िक्र है? वो समसाम ज़ैदी था, बात की खाल उतारने वाला, जब बात बहन पर आए वो छोड़ने वाला नहीं था। ऐसा कुछ नहीं है, हमें अपनी बेटी अजीज़ है, ऐसी बदगुमानी वाली बातें मत करो साम, हमें बस तुम्हारे गुस्से से डर है, ज़िंदगी बितानी है दोनों को। जब दो बर्तन आपस में टकराते हैं आवाज़ तो उठती ही है, कुछ वक्फे बाद वही बर्तन इसी किचन में खामोश होते हैं और हम नहीं चाहते इस आवाज़ को सुनकर तुम दोनों बर्तन तोड़ना फोड़ना शुरू कर दो।
तुम हमारी बात सामने रख लो, रख लिख लो, अपने माँ बाप से ही मिसाल ले लो। तुम लोग खुद कहते हो आप दोनों के बीच लैला मजनू वाला प्यार है, पर फिर भी जानते होगे ज़ुबान गोई हमारे बीच भी होती है। कभी मैं दरगुजर करता हूँ, कभी मेरी बीवी। तुम्हारी मॉम नाराज़ होकर अपने भाई के पास भी गई है, पर तुम्हारे मामू ने अपनी बहन को समझाया, बल्कि मुझे भी समझाते, हम दोनों को साथ जोड़ कर रखते, हमें एहसास दिलाते पाक रिश्ते का। हमारे बीच कोई बड़ी जंगें नहीं होती थी, बस प्यार मोहब्बत वाली खफगियाँ होती थी। और भाई का पास घर होने की वजह से तुम्हारी मॉम मुझे सज़ा देने के लिए लाड़ से भाई के पास पहुँच जाती। फिर इन्हें मामला मालूम होता तो वो हमें बुलाकर साथ बैठाकर समझाते। अगर इसी जगह दानियाल खान अगर गन कुल्हाड़ी उठा लाते तो क्या ये रिश्ता अब तक यूं ही कायम रह होता? ये सब बताने का मकसद मेरा यही है कि कुछ ठंडे दिमाग से सोचो। दरियाब जितना कूल नेचर है, मेरी बेटी भी इस कदर मैच्योर, समझदार, अक्लमंद है। मुझे उम्मीद है अल्लाह पाक इन्हें आबाद रखेगा। पर खुदा न ख्वास्ता अगर कोई ज़ुबान गोई आपस में हो जाती है तो की जानते हो भाइयों की लाडली है, तुम लोगों के पास आ जाती है। सारम से मुझे उम्मीद है कि वो मामला सम सुलझाएगा। क्या तुमसे यही तवक्का रखूँ या तुम बदले में उसकी बहन को हट करके भेज दोगे? साइम ज़ैदी ने बेटे को अच्छी तरह समझाया। वो खामोश बैठा कालीन को घूर रहा था। देखो साम, मेरे बच्चे, किसी गुस्से या ज़िद में ऐसे मत कहो। अगर ऐसा है तो मेरे शहज़ादे हमें बता दो। तुम खुद सोचो, क्या अर्शिया का हक नहीं खुशियों पर? दिलावर ने जो कुछ किया बेटा वो इसका अमल था, पर इन दोनों का तो कोई कसूर नहीं ना। दरियाब हमारी आंखों के सामने पल बढ़कर जवान हुआ है, इसका किरदार तुम्हारे सामने है। इसे तुम्हारी बहन पसंद आई तो इसने अपनी फैमिली को भेज दिया, कोई गलत बुरा तरीका तो नहीं अपनाया ना। वो बहुत अच्छा है, यकीन मानो बहुत खुश रखेगा हमारी तौकी को। तौकी हमारी बच्ची, हमारे वजूद का हिस्सा, हमारी इकलौती बेटी है। तुम खुद सोचो क्या हम इसके लिए गलत फैसला ले सकते हैं? तकवा अपने बेटे के पास सोफे पर बैठती सामने बेटी को देखकर बेटे से बोली। अपने रिश्ते की बात सुनते पास बैठी तौकी का चेहरा सुर्ख पड़ गया। इसने झिझक के नजरें एलईडी पर टिका दी जहां न्यूज़ चल रही थी। मैं समझ गया हूँ, बल्कि दरियाब से बात भी कर ली है और मैं अपनी हर गलत बकवास के लिए दिल से माफ़ी चाहता हूँ। जाने कैसे वो सब मेरे मुंह से निकल गया। मैं ऐसा कुछ नहीं चाहता, मैं बस अर्शिया से निकाह करना चाहता हूँ। साम ने दोनों माँ बाप की सुनते हुए कहा। सारम को हंसी आ गई। अगर ऐसा न करते तो इन्हें आज इतने पापड़ बेलने न पड़ते। ख्वामख्वाह गुस्से में अपने पाँव पर कुल्हाड़ी मार दी थी। मॉम मैं खुद चाहती हूँ अर्शी हमारे घर आए। प्लीज़ मॉम भाई अच्छे हैं। डैड बिलीव हिम। तौकी अपनी मॉम से कहती अपनी जगह छोड़कर अपने डैड के पहलू में आकर बैठती मिन्नत करने लगी। तौकी ठीक कह रही है डैड, गलती हो जाती है इंसान से। जब भाई अर्शिया से माफ़ी मांग चुके हैं, इसके कुछ ना जानते हुए भी भाई ने माफ़ी मांगी और अर्शिया ने माफ़ कर दिया तो सब ठीक है ना डैड? सारम भी मैदान में आ गया। तौकी काफ़ी खुश हुई।
यस मॉम डैड, आप मेरी शादी करवा रहे हैं। अपनी पसंद से आपने पहले करवाई, मैंने उफ उफ नहीं किया क्योंकि मुझे मालूम है आप दोनों का फ़ैसला गलत नहीं होगा मेरे लिए। सिर्फ एक विश है, पूरी कर दें। मेरी ख्वाहिश है कि मैं यहाँ होकर अपने दोनों भाइयों की शादी देखूं। प्लीज़ डैड ऐसा करें ना, पहले साम भाई सारम भाई की शादी करवाएं। मुआन तौकी अपने माँ बाप से इल्तिजाएं करने लगी। साइम जैदी ने बेटी की फरमाइश सुनते मुकाबिल बैठी बीवी को देखा। इन्होंने भी सुन लिया था और अब एक दूसरे को देखते तौकी के झुके सर को देख रहे थे। साम ने मुतबस्सिम नज़रों से इसे देखा। जैसे जादूगर की जान तोते में होती है वैसे ही समसाम जैदी की जान तौकी जैदी में थी। मैं अब ज़्यादा सफाइयाँ नहीं दूंगा। अगर आप लोगों को मुझ पर यकीन है तो ठीक है, अगर नहीं तो खुश रहें जहाँ भी रहें वो। समसाम कहता हुआ उठ खड़ा हुआ पर साइम ज़ैदी ने इसे वापस बिठा दिया। यकीन है तुम पर समसाम ज़ैदी क्योंकि तुम्हारी तरबियत हमने की है पर याद रखना अगर ये यकीन टूटा हमारा तो अपने डैड का उस दिन मरा हुआ मुंह देखोगे तुम। इन्होंने अपने मखसूस सख्त लहजे में कहा, सबको तड़पा गए। समसाम खामोश इन्हें देखने लगा और तौकी सारम भी खफगी से अपने डैड को। अलबत्ता तकवा खामोश थी। मैंने तुम तीनों की परवरिश में कभी कमी नहीं की। जो मोहब्बत मुझे माँ बाप से ना मिल सकी मैंने इसमें डबल ट्रिपल तुम तीनों को दी, बल्कि मेरी बीवी ने भी। बहुत वक्त लगा है मुझे इज़्ज़त मुकाम हासिल करने में और मैं उम्मीद करता हूँ मेरे बच्चे वो तहस नहस नहीं करेंगे और ना ही मेरी तरबियत पर हुर्फ उठने देंगे। दूसरा, हम अपनी बेटी की ख्वाहिश का एहतराम करते हैं और इसकी इस ख्वाहिश को कबूल भी करने की रब से पूरी दुआ करेंगे। इंशाअल्लाह कल परसों हम मिलकर आपकी बड़ी भाभी और हमारे बड़े बेटे की बीवी हमारी लाडली बहू का रिश्ता मांगेंगे और फिर थोड़ी बहुत तो तुम्हारी सारम बी के लिए भाग दौड़ लगाएंगे पर आपका डैड ये ख्वाहिश आपकी ज़रूर पूरी करेंगे। साइम ज़ैदी ने कहते तौकी को सीने से लगा लिया। वो खुशी से याहू कहती अपने बाप के सीने में इसे चिमट गई और इन्हें thanks कहने लगी। समसाम ने रिलैक्स अंदाज में बाजू सोफे की पुश्त से टिका दिए। सारम साइम ज़ैदी से आज हैदर शाह से अपनी मुलाकात का बता रहे थे। तकवा ने मुस्कुराते हुए अपने शौहर को देखा और पुरसुकून हो गई क्योंकि जानती थी इनके फैसले गलत नहीं होते। वो हमेशा अपने शौहर के हर फैसले में इनके साथ थी, जैसे आज भी इन्होंने फैसला सुनाया। तकवा ने मुस्कुराते हुए इजाज़त दी थी। एग्ज़ाम में कुछ दिन होने की वजह से इसने अपनी मेंटली डिस्टर्बेंस को देखते हुए अकेडमी ज्वाइन की थी। पढ़ तो वो साम से या सारम से भी सकती थी पर वो पहले ही थके हुए होते थे, इसलिए इनसे कहने की बजाय इसने सीधा अकेडमी का कहा था अपने भाइयों से। डैड के मशवरे के बाद साम ने इसे एक अच्छी अकेडमी में एडमिशन लेकर दिया था। तौकी ने तो अर्शिया को कहा था पर इसने मना कर दिया था।
वो यूनी से आकर नमाज़ पढ़ती और घर में अकेली होने की वजह से मुलाजमा से मिलकर अपना लंच तैयार करती और खाकर बाद बैग लेकर अकेडमी आ जाती थी और वहाँ से पाँच बजे घर के लिए रवाना हो जाती थी। कुछ देर सवेर होते इन्हें अकेडमी नमाज़ के लिए जगह देते थे। वो और दूसरी लड़कियाँ वहाँ नमाज़ अदा कर लेती थी। वो इस वक्त भी घर के लिए रवाना हो रही थी कि अचानक बीच सड़क पर इसकी गाड़ी अचानक रुक गई थी। अल्लाह अल्लाह, अरे क्या हुआ? तौकी सख्त परेशान होती गाड़ी को कितनी बार स्टार्ट करने की कोशिश कर चुकी थी, पर कोई फ़ायदा नहीं हुआ। वो स्टार्ट होती फिर बंद हो जाती। गाड़ी साइड पर भी नहीं हो रही थी कि वो साइड करके कुछ चेक ही कर ले। परेशान होती वो लब दांतों में दबाकर गाड़ी का डोर खोले बाहर आई। इसने सोचा था कि अगर इससे कुछ ना हुआ तो साम भाई को कॉल कर लेगी, पर यहाँ किसी से मदद नहीं लेगी, ये इसने सोच लिया था और ना ही इसे यहाँ ज़्यादा देर रुकना था क्योंकि रास्ते पर गाड़ियाँ काफ़ी कम थी और हादसात का भी कोई भरोसा नहीं कब किसी के साथ होलनाक पेश आ जाएं और इसके साथ तो मुसलसल पेश आ रहे थे। वो डोर अनलॉक करके बाहर आई। आस-पास देखते हुए इसने आगे बढ़कर गाड़ी का बोनट उठाने उठाए इसे देखने लगी। वो आज भी नकाब अबाया पहने हुए थी। रास्ते से इक्का दुक्का गाड़ियाँ गुजर रही थी। इसने शुरू दिन से इस पुरसकून रास्ते का इंतखाब किया था। पहला तो वो बीस मिनट की ठीक ड्राइविंग से अपने घर होती थी। दूसरा ज़्यादा ट्रैफिक न होने की वजह से इसे मुश्किलात का सामना भी नहीं करना पड़ता था और ना ही कोई ऐरे गहरे इसे रास्ते में आते थे। जैसे यूनी से निकलते हुए कितने अपनी माँ बहन को भूल कर पराई माँ बहन को तकने तोलने आ जाते हैं। यूनी के अंदर मौजूद तलबात की ज़रूरत नहीं होती थी कि वो इसकी या अशिया की छेड़ छाड़ करें। यूनी के बाहर आए लोफरों आवारा लड़के गाड़ियों की तरफ बढ़ते थे पर वो निकल जाती थी। अलबत्ता जो गरीब लड़कियां थीं वो अमीरों के बिगड़े नवाबज़ादे और रस्तों के लोफरों को भी झेलती थी। छोटा सा मसला था तार का जिस वजह से गाड़ी रुक रुक कर स्टार्ट हो रही थी। वो देखकर मुतमईन हो गई थी क्योंकि वो ठीक कर सकती थी। सारम भाई ने इसे थोड़ा बहुत सिखाया था। इसे तो गाड़ी का टायर बदलना भी आता था पर इसने बदला नहीं था कभी क्योंकि वो खुद में इतनी ताकत नहीं महसूस करती थी। ये तो मर्दों का काम था। कुछ काम मर्दों के लिए मखसूस होते हैं और वो अच्छे भी उन पर ही लगते हैं। इससे तौकी अच्छी तरह वाकिफ़ थी। कुछ ही देर में महज़ पाँच मिनट में वो गाड़ी का मसला ठीक करती बहुत खुश थी और ये खुशी वो अपने भाई से भी शेयर करना चाहती थी। साम से तो नहीं अलबत्ता सारम से कर सकती थी क्योंकि इसकी डांट भी मज़े वाली होती थी जो कि ज़रा सा मुंह बनने पर नरम हो जाते थे। वो आजकल हर खौफ से आज़ाद थी क्योंकि इसके भाई ने कहा था वो दहशतगर्द पकड़ा गया है और आजकल सेंट्रल जेल में है और कुछ दिन बाद मासूमों पर तशद्दुद से अपनी इसे फांसी भी हो जाएगी। फिर इस तरह एक दरिंदा अपने अंजाम तक पहुंचेगा। इस दहशतगर्द ने जो इसके साथ किया वो इसे कभी नहीं भूल सकती क्योंकि इसने तमाम हदें पार करके इसके वजूद को छुआ था कि वो चाहने के बावजूद अपनी माँ को नहीं बता सकी कि किसी गैर महरम ने इनकी बेटी के साथ। आगे वो सोच कर खुद को गुनाहगार नहीं बनाना चाहती थी। रब ने इस दहशतगर्द को फांसी की सज़ा शायद इसलिए ही सुनाई थी। जाने वो कितनी मासूम लड़कियों के साथ ऐसी घिनौनी हरकत अंजाम दे चुका था।
मैं क्यों इस वहशी को सोच रही हूँ? वो गाड़ी का बोनट गिराकर अपनी गाड़ी की ड्राइविंग सीट की तरफ बढ़ी। इस दलील की वजह से और दूसरा इस bazil शाह की वजह से इसका मूड इस कदर ख़राब हुआ था कि इसने सारे प्लान ही कैंसिल करा दिए। और वैसे भी सबको मालूम था इसे बुखार था, सो सम्मन और रोहा की नाराज़गी का इसे कोई डर नहीं था। जहाज़ की स्पीड से चलती इसकी गाड़ी उलट होते हुए अचानक झटके से रुकी। मौत इसके सर पर थी। भून की तेज़ आवाज़ के साथ हैवी बाइक पर बैठा वो हुड्डी में मौजूद मौजूद वजूद इस तक पहुंचने ही वाला था कि वो घबरा कर पसीने से नहाया हुआ एकदम गाड़ी से निकला और पैदल तेज़ तेज़ भागने लगा। इससे पहले पीछे आता वजूद इस पर फायर करता, वो एकदम सामने खड़ी गाड़ी में बैठते वजूद के साथ ही फ्रंट सीट पर धड़म से गिरा। आह! अचानक धड़म से फ्रंट सीट पर गिरते वजूद को देखते तौकी की भी चीख निकल गई। वो मजीद चीखें मारकर बाहर निकलती पर इससे पहले इस स्याह फॉर्म ने इसके सर पर गन रख दी। गाड़ी स्टार्ट करो फास्ट, इसने इंग्लिश में कहते इस पर गिराया। तौकी की आंखें इस मोटे स्याह आदमी को देखते हद से ज़्यादा फैल गई। वो इसकी गाड़ी के डोर ऑफ करके एक बार फिर इस पर खौफनाक अंदाज में चीखा। वो वहशत ज़दा होती कांपते हाथों से गाड़ी स्टार्ट करने लगी और चोर नज़रों से इसे देखा, जो खौफ से पसीना पसीना होला होले कांप कांप रहा था। इसकी सांसें किसी बेफड़े जानवर की मानंद फूल रही थी और आंखों आंखें चारों अतराफ घूम रही थी। वो खुद इस अचानक अफताद पर जद पड़ गई थी और खौफ से कुछ ना सूझते गाड़ी भी स्टार्ट कर ली। डैशबोर्ड पर रखे अपने मोबाइल को भी देखा कि चुपके से उठाकर अपने भाई को कॉल कर ले या लोकेशन अलर्ट की एक नोटिफिकेशन ही सेंड कर दे। वो इसकी हैवी बाइक से दूर जाना चाहता था। वो खुद सख्त वहशत ज़दा था, सिवाय तौकी के दिमाग पर गंद रखने के कुछ नहीं कर रहा था। इसने बाएं टर्न मोड़ना चाहा कि इस स्याह फॉर्म ने एकदम दूसरे हाथ से स्टीयरिंग को थामते झटके से गाड़ी का रुख दाएं मोड़ लिया। गाड़ी बेल्ट प्रूफ थी, वो देख चुका था, तभी कुछ रिलैक्स होता। अब तौकी के हाथ से स्टीयरिंग छीन कर खुद दाएं घुमाते हुए स्पीड तेज कर दी। बाएं घुमाओ गाड़ी, तौकी खौफजदा होती गुस्से से इस पर चीखी। स्याह फॉर्म ने चौंक कर इसे देखा जो इसके बाजुओं के पहुंच से दूर होती सांस रोके रो रही थी। इसकी नीली आइज को वो नकाब से देखता होश में आया। शट अप, मार देगा वो तुम्हें भी, डीके है मेरे पीछे। वो अचानक तौकी के मुंह पर गिराया कि इसे लगा इसके कान के पर्दे फाड़ देगा। इसके मुंह से गलीस बात निकली। वो वहशत ज़दा खौफ से चीख भी न सकी। इसे अंदाज़ा नहीं था कि वो हर बार ऐसे वहशतों की जाल में क्यों फंस जाती है। वो दिल ही दिल में आयतुल कुर्सी का विर्द करने लगी। साथ आंसू बेरवानी से नकाब को भिगो रहे थे। ये सब अचानक इस कदर बरकी रफ्तारी से हुआ था कि इसका दिमाग ये सब कबूल नहीं कर पा रहा था। गाड़ी अनजान रस्तों पर थी। वो सामने वीरान रास्ता, आसपास घने जंग, दरख्त जंगल की तरफ देखती सर्द पड़ गई।
छोड़ो मुझे तुम्हें अल्लाह का वास्ता प्लीज़ लीव मी। मुआन इसे अपनी आबरू का खौफ सताने लगा। वो रोती हुई चिल्लाई। शिट, नहीं मार रहा तुम्हें, कुछ नहीं करूँगा। मुझे सिर्फ यहाँ से निकलने दो वरना डीके मुझे मार देगा साथ तुम्हें भी। अचानक झटके से गाड़ी रोक कर वो दहाड़ा। तौकी की आंखें फैल गई। कौन है डीके? इसे अंदाज़ा हुआ था कि इसने एक भी गलीज़ नज़र इसके वजूद पर या इस पर नहीं डाली थी। वो तो शायद खुद ही मौत के खौफ से कांपता भागना चाहता था यहाँ से जल्द अज़ जल्द। इस स्याह फ़ाम ने गाड़ी रोकी क्योंकि इस लड़की की चीखों से इसे आगे अपने पकड़े जाने का खदशा था। अगर वो पकड़ लिया गया तो ना इसे पुलिस छोड़ेगी ना ही डीके। आगे मेन हाईवे शुरू था। इसने बीच में ही गाड़ी रोककर तौकी के सर पर गन का दबाव बढ़ा लिया। डीके। इसने तोड़ के अल्फाज़ मुंह से निकाले। तौकी खौफ दहशत से इसे देख रही थी जो इसकी आंखों में अपनी स्याह खौफज़दा आंखें गाड़ कर पीछे और आगे देखने लगा। डीके मतलब वो जान गई थी कि वो इसे नुकसान नहीं पहुंचा सकता था क्योंकि इसे खुद अपनी मौत का खौफ था कैसे इसे मारता। डीके एक शॉर्ट नेम है फुल मतलब इसका ये है the devil of the killer. इसने आहिस्ता से बताया पर इसके बताने नाम में जो दहशत थी इसे लगा कोई हॉरर मूवी हो। क्या ये सब हकीकत थी? एक नॉर्मल ज़िंदगी में अचानक कातिलों का डेविल कहाँ से आ गया? पर इसे साथ याद आया इस दहशतगर्द जो कि खुद को एवल बुला रहा था वो भी तो अचानक था फिर इससे चिमट गया था किसी बुरे साये की तरह। वो सब कुछ भी तो नॉर्मल नहीं थी। अगर वो अर्शिया या किसी से भी अपनी अब नॉर्मल ज़िंदगी को डिस्कस करती तो सब इसकी दिमागी हालत पर गौर फ़िक्र करते, किसी को यकीन नहीं आता। ज़रूर इस वजूद के दिमाग में शैतान का कब्ज़ा होगा तभी तो नाउज़ बिल्लाह खुद को ऐसे नाम से बुलवा रहा था। इसने सोचकर झरझरी ली। निकलो बाहर जल्दी। इसे आगे की तरफ तौकी को धकेला वो घबरा गई। आ, आप हमारे घर चलें मेरे डैड भाई आपको बचा लेंगे। इसे चोर नज़रों से मोबाइल को देखते हुए कहा। बाहर निकलो वो चीखा इस पर और एकदम इसे बाहर की सिमत धक्का दिया जिससे तौकी की चीख के साथ सर सीधा विंडो से टकराया। वो रोती अपना घूमता हुआ सर थाम कर मोबाइल को झपटने लगी पर इसकी बेवकूफ़ी को देखते ही वो आदमी इससे पहले ही मोबाइल इसके हाथ से नोच गया और इसे अपने स्याह बड़े से हाथ की पकड़ में गर्दन को दबोच कर बाहर बाहर की सिमत धकेला। वो घबराहट खौफ से रोती हुई बाहर निकली।
सुनसान सड़क पर आ जाने से तौकी का धक धक खौफजदा सहमा दिल एकदम उछलकर मुंह को आ गया। काश वो अपने भाई की नाफरमानी न करती। वो डायरेक्ट इन्हें कॉल कर देती तो आज ये सब न होता। किसी को ना पाकर इसे एहसास हुआ वो झूठ बोल रहा है। कहीं भी तो वो डीके नहीं था। चलो खौफजदा घबराया हुआ तो वो भी था अपने पीछे इस हैवी बाइक को गायब देखकर। नहीं प्लीज़ मुझे मेरे भाई को कॉल करने दो, वो हमें बचा लेगा। वो रोती हुई मिन्नत इल्तिजा करने लगी। इसने शायद डीके के मतलब पर गौर नहीं किया था। इसकी तवज्जो गौर सिर्फ डेविल पर थी। कातिलों का वो भूल गई थी। इस स्याह फाम ने इसे घूरते हुए मोबाइल को फेंका एक तरफ और गन तौकी के सर पर रखते इसके दोनों बाजुओं को पीछे मरोड़कर जकड़ते हुए आगे जंगल की तरफ धकेलना शुरू कर दिया। वो नाजुक जान थी, भाइयों की लाडली, बाप की जान। इस देव जैसे आदमी का धकेलना इसे आगे की ज़ोर ज़बरदस्ती खींचते हुए ले जाने लगा। तौकी लंबे गाउन में गिरती पड़ती इसके साथ धकेलती हुई जा रही थी। वो सड़क से कच्चे में उतर गए थे। एक मोबाइल का सहारा भी इससे छीन लिया गया था। पर इसे उम्मीद थी इसका भाई बाप इसकी ज़रा सी देरी पर ज़रूर अकेडमी कॉल करेंगे। बल्कि सांप भाई फ़ौरन से इसकी लोकेशन देखेगा। वो जाने कहाँ इसे लेकर जा रहा था। तौकी जंगल को देखती हुई खौफजदा थी। साथ साथ रोती हुई इसे मिन्नतें समाअत भी कर रही थी। पर इस पर मौत का भूत सवार था। इसे अपनी जान अजीज़ थी ना कि इस मुसलमान लड़की की। इसके अंदर गायब होते ही इसकी हैवी बाइक मंज़र आम पर आई। पास गाड़ी के बाइक रोकते वो गाड़ी से उतरा। वो इस वक्त ग्रे हुडी में था। मुंह पर मास्क वही स्याह रंग था और हाथ में ग्लव्स भी। हुडी की बैक पर बड़े हुरूफ में डी के लिखा हुआ था और इसका मतलब दो लोगों के लिए अलग था। इसने झुककर नीचे पड़ा मोबाइल उठाया जिस पर लोकेशन ऑन थी। किसी भी वक्त इसकी लोकेशन ट्रैक हो सकती थी। अपना मोबाइल निकालते हुए इसने जल्दी से एक नंबर डायल किया। जैकी, एक मोबाइल की डिटेल्स तुम्हें भेज रहा हूँ। इसका डिवाइस हैक करो और इसकी लोकेशन दानियाल खान के घर जाकर वहाँ शो करो। साथ ये मैसेज तीनों नंबर पर भेज दो कि वो अशी के पास जा रही है, कुछ देर में घर आ जाएगी। क्विक। इसने सर्द आवाज़ में हुक्म दिया। दूसरी तरफ हुए वो वजूद फ़ौरन से हरकत में आया और उछलकर इसके हुक्म पर सोफे से उठा। वहाँ से भागकर ऑफिस रूम में आ गया। भेज दो डी के, बेफिक्र हो, हो जाएगा चंद मिनट्स में। वो मुंतज़िर हुआ जब कुछ देर में दीवार गीर स्क्रीन पर कोडिंग में वो सारी डिटेल इसके सामने थी। इसके हाथ तेज़ी से काम करने लगे। डीके ने गहरा सांस भरकर वो मोबाइल जेब में रखा। अपनी गन के मुंह पर इसने साइलेंसर सेट किया। साथ ही कदम अंदर रख दिए। अगर वो इनके पीछे ही गायब न होता तो ज़रूर वो इसे नुकसान पहुंचा देता। तुम झूठ बोल रहे थे, कोई डीके नहीं। रोती हुई तौकी मुसलसल भागते अब गिरने लगी थी दर्द से।
शट अप। जब वो अचानक आकर चीर फाड़ कर चेथड़े चेथड़े कर देगा तब तुम्हें मालूम पड़ेगा डीके का। वो इस पर गरज उठा। प-प-पर मैं तो कातिल नहीं। वो कहकर आंखें मीच गई। इसका दिल कह रहा था वो महज़ डरावना ख्वाब है। जाने क्यों आज इसे ज़्यादा खौफ नहीं हो रहा था या फिर इसलिए कि इसकी आंखों में हवस नहीं थी। रही मौत की बात, अगर इसके नसीब में रब ने ऐसी तरह की मौत लिखी होगी तो इसे दुनिया की कोई ताकत नहीं रोक सकती थी। पर दहशतगर्द का, का तो नाम ही बेहिसी तारी किए हुए था। इससे किसी किस्म की तवक्को नहीं की जा सकती थी और इसकी ज़्यादा तवज्जो भी तो इसके नैन नक्श नक्श पर हुआ करती थी। वो आगे पीछे दाएं बाएं एहतियातन देखता इसे धकेलता हुआ जा रहा था। जाने इसकी मंजिल कहाँ थी, जाने इसे कहाँ लेकर जा रहा था। पर तौकी के दिल में खुद ब खुद शुरू होती कुरान की तिलावत इसे हर तरह के खौफ से आज़ाद करवा गई थी। हर मुसलमान की तरह इसकी भी यही ख्वाहिश थी कि जब आखिरी घड़ी हो तो इसके लबों पर सिर्फ अल्लाह और इसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़िक्र हो। बीस मिनट पहले वो खुश थी कि अपने भाई को फ़ख्रिया अपनी गाड़ी ठीक करने का कारनामा सुनाएगी, पर बीस मिनट मिनट बाद सारा मंज़र बदल गया था। वो जानती थी जो इसे बेदर्दी से घसीट कर जा रहा है मौत दिए बगैर इसे छोड़ेगा नहीं। इसे बस यही सुकून था, इसकी आंखों में हवस नहीं थी, बस वो बचकर इसे मार देगा। और भला रब की लिखी मौत को कोई टाल सका है जो टाल देगी, नाउज़ बिल्लाह। वो इसके कब्ज़े में गन पॉइंट पर थी। दफ़अतन वो बीचों बीच रुका। रुको मैं देखता हूँ रास्ता। हिलना नहीं वरना खोपड़ी उड़ा दूंगा। वो इसे कहकर तौकी से दूर हुआ जिसके साथ इसका सांस बहाल हुआ। इसने आस-पास देखा। सूरज अभी ग़ुरूब नहीं हुआ था। इसके बाद भी यहाँ गहरी शाम का वक्त मालूम हो रहा था। वो और शिद्दत से अल्लाह को पुकारने लगा। वो स्याह फ़ाम आस-पास देखता गहरा सुकून पाकर अपना डिवाइस निकाले अपने साथियों को मालूम करने लगा, कहाँ तक पहुँचे? हिलना नहीं वरना वो मार देगा। इसने तौकी से कहा। वो खामोशी से इसे देखने लगी। जब वो आगे बढ़ा तब इसने आस-पास चोर नज़रें घुमाई। हेलो डेविड। डिवाइस कनेक्ट होते ही इसने सरगोशी में पुकारा। होज़न। इसकी आवाज़ को पहचानते हुए इन्होंने कहा। यस यस मैं होज़न। तुम लोग कहाँ हो? वो खुशी से पागल होने लगा। इसका राब्ता अपने साथियों से हो चुका था बगैर डीके के हाथ चढ़े। हम तुम्हारे करीब हैं वहीं रुको पहुँच रहे हैं। इन्होंने डिवाइस लोकेशन से इसे ट्रैक करते हुए कहा। हाँ मैं यहीं हूँ तुम लोग जल्दी पहुँचो। हम आ रहे हैं ख्याल करो डीके भी आ चुका है। इन्होंने कहते राब्ता ख़त्म किया। वो डिवाइस छोटी चिप की सूरत में थी। इसे अपना मुंह खोल के उंगली की मदद से ऊपर लगा दी। मुआन। अचानक इसे इस बुर्का पोश लड़की का ख्याल आया। इसे एहसास हुआ शदीद गलती का कि साथियों के मिलने पर वो लड़की को काफ़ी पीछे छोड़ आया था। शिट। वो गुस्से से हाथ में मुक्का मारा। वो भागा इसी तरफ पर इस जगह पहुंचकर हर सू खामोशी सुकूत छाया देखता गरा उठा।
क्या हुआ होज़न? तब तक इसके साथी इस तक पहुँचते हुए इसके कंधे पर हाथ रखकर बोले। वो भाग गई। इसने गराते हुए कहा। कौन? इन्होंने हैरत से पूछा। वही मुस्लिम लड़की जिसे मैं साथ लाया था यहाँ तक। गुस्से से बिफरते हुए वो यहाँ वहाँ चक्कर काटने लगा। तो क्या हुआ, जाने दो। इन्होंने हैरत से कहा। कैसे जाने दूँ? इसे देखकर डीके ने मेरा पीछा छोड़ा था। वो शिकार को जाल में फंसाने का मोहरा थी। वो गराया पागल हो रहा था। ओह, फिर इसे ढूंढो, यहीं कहीं होगी पर ख्याल से डीके यहीं है, इसके हाथ लगने से पहले इसे ढूंढो। इसके साथियों ने इसे हौसला देते हुए कहा। वो सांस रोके खामोशी से सर पर भारी हाथ के दबाव से सर मुकाबल के सीने पर टिकाए खड़ी थी। इसके चौड़े सीने की मद्धम धक धक इसे साफ सुनाई दे रही थी। इसके दोनों हाथ मुकाबल के ऊंचे शोल्डर्स पर थे। खौफ से कांपते वजूद के साथ इसे थामे खड़ी थी। वो वहां तन्हा खड़ी अभी वापस भागने का सोच ही रही थी कि। इसे अचानक वहां से कोई खींच लाया था और खींचते ही दरख्त की आड़ में आते इसके देखने से पहले ही इसका सर सीने से लगा चुका था। इसने सर उठाकर इसे देखना चाहा पर मुकाबल ने एक बार फिर इसकी कोशिश नाकाम करते इसे झटके से घुमाया तौकी की कमर इसके सीने से लगी। अब इसकी आंखें सामने झाड़ियों पर थी। क क कौन है वो? इस स्याह फ़ाम की दोनों बातें सुनते वो सरगोशी में बोली। डीके ने इसके सर को देखा। अगर वो इसे देख लेती या इसे पहचान जाती तो ज़रूर चीख उठती। वो इतने दिन से सोच रहा था क्यों इसने इसके काम में अभी तक टांग नहीं अड़ाई पर आज वो कमी भी पूरी कर दी। इसकी गाड़ी के नंबर को देखते ही वो जान चुका था कि गाड़ी में कौन मौजूद है। कातिल। इसने गंभीर आवाज़ में लहजा बदलकर आहिस्ता झुककर इसके कान के पास होंठ करते कहा। तौकी की आंखें फैल गई। और तुम? इसके दिमाग में कातिल और डेविल की बातें लहराई। क्या वो डीके था? जारी है।